हलो फ्रेंड्स वीजा टू एक्स्प्रोर में आपका स्वागत है मैं हूँ आपका होस्ट हरीश बाली कल रात को हमने डिसाइड किया कि नौर्थ गोगी फूड एंड ट्रावल जर्नी की शुरुवात हम सुबा अर्ली मॉनिंग छे बजे से करेंगे दिन भर गोवा की राजधानी पैंजिम में गुमेंगे और फूड एक्स्प्लॉर करेंगे हम पैंजिम पहुंच चुके हैं कि ब्रेक्वास्ट एट कैफे भोस्ले यह जो आप सामने देख रहे हैं ट्रेडिशनल गोवन ब्रेक्वास्ट है आप देखो इसके अंदर यह आप देख रहे हैं सुखी भाजी है सालेड भाजी साथ में मैंने अपने लिए मंगाया है यह बन इसको स्वीट बन भी बोल सकते हैं इसमें मैंने फाइंड आउट किया है कि बैनाना मैदा दूद बिस्तमाल करते हैं बैनाने के लिए और मैंने इसमें एक जगा खाके देखा था थोड़ा बहुत जीरा भी डा इन्वाइटिंग और टेम्टेंग है सालेड भाजी सालेड भाजी नाम सालेड है लेकिन इसमें लार्जिली दो चीजें इस्तामाल होती हैं प्याज और टमाटर आप पहले नोटेश करो यह स्वीट बन है यह हलका हलकी इसकी मोटी लेयर है उपर से थिन लेयर मीठा थो ही क्योंकि स्वीट बन है और इस तरह से सालेड भाजी इसके अंदर टमाटर की खटास बहुत ही उम्दा तो गुड़ है वाटर कॉंबिनेशन मज़ेदार ब्रेकफास्ट गोवा में आपको ब्रेकफास्ट काफी जगा देखेंगे आप ऐसे सर्व होता है आदे पोर्शन के अंदर एक भाजी डालते हैं दूसरे पोर्शन में दूसरी सूखी भाजी मैं अलड़ी खा चुका आज दिन की शुरुवात बहुत बढ़िया हो गई अपने प्लान से हम लोग धाई घंटे लेट चल रहे हैं आठ चालिस पर पहुंचे पैंजिम एनिवेस ब्रेकफास्ट करके मैंने पता लगाया कि अब कहां वाट नेक्स्ट तो किसी ने बताया आप इनी की बैकसाइड लेन में जाहिए और यहां पर आप कस्टर्ड और आइस क्रीम का मिक्सर इंजॉय करी है फूट के साथ साथे नोबजे दुकान खोली और हम ही पहले कस्टमर है देखो आप मैंने अपने लिए क्या मंगा है इसका नहीं है फ्रूट सालेड अभी अब देखो इसमें क्या-क्या दिखाई दे रहा है आइस क्रीम काजू कस्टर्ड और जली यह है जली कस्टर्ड और जली तो मैं पहले खा चुका हूं काफी बार वीडियो में नहीं बड़ अधरवाइस लेकिन साथ में आइस क्रीम का कॉंबिनेशन और इस तरह से फ्रूट सैलेड में मेरा पहला एक्स्पिरियेंस है वेरी टेस्टी हूं हूं एपल बैनाना चीकू कुल मिला के मज़डर अच्छा रहा यहां पर आना पंजिम से ओल्ड गोवा चर्च बारा किलोमेटर के डिस्टेंस पर है हमें स्कूटी पर आराम से जा सकते हैं ओल्ड गोवा चर्च शोला सो पांच में बनकर कंप्लीट हुआ बैसिलिका ओफ बॉम जीजस को युनस्को द्वारा रकगनाईज किया गया है अज़ वर्ल्ड हेरिटेज साइट दी बैसिलिका होल्ड दी मोटल रिमेंज ओफ सेंट फ्रांसिस जेवियर सेंट फ्रांसिस की डेथ अनिवर्सरी पर हर दस साल के बाद होली रिलिक्स को पब्लिक वीविन के लिए डिस्पले किया जाता है नेक्स एक्स्पोजिशन होगी इयर 24-25 में सेंट फ्रांसिस की डेड बॉडी में दिव्य शक्तिया हैं जिसकी वज़े से ये आस तक खराब नहीं हुई चर्च कॉंप्लेक्स के अंदर आर्केलोजिकल म्यूजियम भी है वहाँ पर वीडियोग्राफी अलाउड नहीं है हमने अंदर विजिट किया और काफी डीप डाइविंग हिस्ट्री नॉलिज पनने को मिली रिट्स क्लासिक 18 जून रोड में हम लंज करने आए काफी सारी रेकमेंडेशन के साथ सामने फिश थाली जो आप देख रहे हैं इसके अंदर टोटल मैंने काउंट किए 10 आइटम है इंक्लूडिंग फिश अब मुद्ध ये शुरू कहां से करें तो आई थिंक सबसे बेतर रहेगा प्रॉंज करी के साथ यह बीच में प्रॉंज है ड्रम स्टिक और यहां पर जो विजिबल चीज है वो है कोकम मेरको काफी सारे विवर्स के कमेंट है कि जब यहां पर आऊगे आप पैंजिम में तो लंच आप इधर जरूर करना बहुत काबिले थारीफ टेस्ट है मैंने सुना था कि जो गोन फिश करी होती है वो काफी तीकी होती है हाईर साइट पर स्पाइस रहता है लेकिन यहां पर ऐसा कुछ नहीं है इसके अंदर मुझे सबसे अच्छा जो पहली बाइट लेने पर लगा न वो है हलकी हलकी फिश करी के अंदर खटास और तीखा वेरी मच अच मीडियम लेवल हैं तूद शूरमे यह इनोंने साथ में रवा फ्राइ करके एपसलूटी सॉफ्ट और रवा फ्राइ करने से मर्दा खाने में बहुत बेतरी नादा है गुआ में मैंने बहुत लोगों से बात करी समझने के लिए कि कौन से फिश है सबसे ज्यादा चलती है तो काफी लोगों ने मुझे बोला कि सूरमे आपको सबसे ज्यादा देखने यहां पर जो लोकल नेम है वो है तिस्ट्रो यह देखो बीट कोकनट और अनियन के साथ ताली ने से यह फाइदा हो गया कि सब कुछ तोड़ोड़ा एक्स्पिरियंच करने को मिल गया इसको बोलते है किस मूर इसमें ड्राय प्राउंस रहते हैं जो आप यह देख रहे हूं साथ में कोकनट होता है और अनियन होता है ड्राय प्राउंस को फ्राइ करके इस डिश को बनाया जाता है बड़ा भेतुरीन टेस्ट है हलकल की खटास भी है बट वेरी नाइस यह लोकल फिश है कुक्ट इन अमबोटिक ग्रेवी आने मेले कुछ दिनों में कोशिश करूँगा कि इस ग्रेवी को और एक्स्प्लोर कर सको अमबोटिक फिल हाल जो फिश आप मेरे हाथ में देख रहे हैं यह यह लोकल फिश है तारली देखो कितना सौफ्ट और फ्रेश मुव में डालते ही मेल्ट बड़ी सारी रेकमेंडेशन्स थी कि आप लंच यहां पर रिट्स पे करना और मैं काफी सेटिस्वाइड हूँ पूरे टेस से और ताली के कितनी सारी वरैटीज है उससे अब यह खतम करने के बाद मैं सोलकड मेरे को बहुत पसंद है तुफान, कोकोनट, कोकम और मसाले और यहां के कोकम का स्वाथ तो बहुत गजब है तूगल, खटान मत अच्छे से है फेंटास्टिक, वेरी गुड फो डिज़ेशन, कोकम तो जदू कर रहा है इसके अंदर, कोकोनट मिल्क के साथ, दो मिनिट की ब्रेक के बाद, खीर सेमियों से बनी हुई खीर हर तरस से मैंने इंजोई किया, तोटल खाली फिनिश करने मेरे को अल्मोस्ट आधा हंता लग गया, इंजोई करकर के खाने में, यहां आना काफी प्लेजन्ट एक्स्पीरियंस रहा अभी हम मिरामार बीच पहुंचे, यहां पर कुछ लोग मेरे को वॉली वॉल खेलते दिखाई दे रहें, काफी बड़ा सा एंटरंस है इस बीच का, शाम का समय लोग काफी इंजोई कर रहे हैं, हिमान्शू से जानते हैं, हिमान्शू को बीच कैसा लग रहा है, मिरामार बीच एक संसेट व्यूपॉइंट है, अभी अभी क्लाउच करके, अभी हम संसेट नहीं देख सकते हैं, यहां पर अभी अहवा का अहसास है, बहुत अल्टीमेट है, अभी ऑफ सीजन होते हुए, भी काफी टूरिस्ट देखने को मिल रहे हैं, यहां पर बीच के बाहर कम स इस खाने के स्टॉल्स भी हैं, इस से में कुछ खाने का मन नहीं है, लेकिन एक राउंड करके स्टॉल्स देख लेते हैं किस तरह के हैं, बड़े मिक्स रिव्यूज मैंने पढ़े थे इंटरनेट पे डोना पॉला के बारे में, फर्स हैंड दिखने के लिए मैं यहां पर मुझे तो जगा बहुत खुबसूरत लग रही है, देखो सामने रिवर भी है, ओशन भी है, इस समय बारिश का मौसम है, यहां पर वैसे मैंने सुना लोग संसेट भी देखने आते हैं, लेकिन बरसात के समय में संसेट विजिबिलिटी ओविसली नहीं हो सकती, बड़ दिस प्लेसे सो ब्यूटिफुल, आइकन सी मैनी मैनी टूरिस्स अराउंड, बहुत मजा रहा है, उपर चलके देखते हैं, उपर से व्यू कैसा है, उपर आके बहुत खुबसूरत नजारा देखने को मिल रहा है, मंडोवी और जुवारी नदी यहां पर मिल रही हैं, अरेबिय दे सकते हैं, गो आए, तो कैसीनो तो एक्स्पिरियंस करना चाहिए, यह सामने लिखा हुआ है, माराजा कैसीनो, मैं अधर चलके पता लगाता हूँ, और देखते हैं, चलके, अभी हम इनके जटी से, चिप की तरफ जा रहे हैं, पांच से साथ मिनिट लगें कि हमको यहां से फीडरोड में वहां तक पहुचने के लिए, हाला कि यह नदी है, लेकिन आप बहाफ देखो, पानी का कितना खुबसूरत है, एनिवेस, इंजॉई करते हैं, इस एन्वाइरमेंट को, है, यहां पर यह तीन तरह के पैकेज़ है, हमने टॉप वला पैकेज लिया, तो 2500 रुपीज कोस्ट किया, अगर यह हम फ्राइड़े, साथेड़े, संड़े में आते हैं, तो 3.500 रुपीज कोस्ट करता है, बाकि डिफेरेंस, लार्ज़ी जो मुझे समझ में आया, वो है, एलकोहल के उपर, कि one can go for a bigger package, if you want something premium, this is also nice, good sitting area, और उपर के लाइटिंग भी काफी खुबसूरत है, अब मैं जड़ा गेमिंग सेक्शन, गाउंड फ्लोर पे देखता हूं, ग्राउंड फ्लोर में यहाँ पर इलेक्ट्रोनिक गेमिंग सेक्शन है, लोट अफ गेम्स, कुछी दिनों में यह इलेक्ट्रोनिक गेमिंग सेक्शन स्टार्ट होने वाला है, अब हम फ्रस्ट फ्लोर के तरफ देखने चलते हैं, फ्रस्ट फ्लोर में क्या है, 9, 15, 13, 7, 2, 100 रुपे वैल्यू पर कूपन, प्रस्ट में चलते हैं, एक अप्र लोटेगाँ आपक्ड पर कुट्स्ट देखने एक्टन के तर्फ़ए स्टार्ट देखने हैं, वोट्लक्व, ऑण विन वोट लोटेए! चूएँ, उन एक्षण पर कुट्ब फ्लोर के से खोगे, कर दो अब आप अब आप अब अब इस तरफ लोर में ने लाइफ गेमिंग होते हुए देखी थोड़ा बद खिला भी इस समय हमाया थर्ड फ्लोर में यहां पर भी बताया गया कि लाइफ गेमिंग है यहां फोर्थ फ्लोर में शाम को साथ बज़े चार्ट स्नैक्स रहते हैं उसके बाद 9 बज़े डिनर, डिनर के साथ साथ, नो बज़े लाइफ डांज प्रोग्रम हो रहे होते हैं हम नहीं देख सकते हैं क्योंकि हम यहां पर काफी जल्दी हैं एनिवेस यहां पर मुझे एक सजन मिलें इनके पास मोबाइल पर थोड़ी से रिकॉर्डिंग में आपको दिखाता हूँ कि किस तरह का डांस प्रोग्राम होता है पैंजिम में शिप में आना और कैसीनों देखना हमारे लिए काफी प्लेजन एक्सपीरियन्स रा सम्थिंग नियो मंडोवी रिवर में शाम को साड़े पांच बज़े से लेके साड़े आठ बज़े तक क्रूज होता है इस समय हम फायर ब्रिगेट के सामने पैरेडाइस क्रूज पर आए है सबसे पहले तो डेक पर जाकर खड़े हो जाओ काफी ट्रैवलर्स ऐसा ही कर रहे हैं बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पर उपर खड़े होना और इस तरह व्यू को इंजॉय करना नीचे कल्चरल डांस प्रोग्राम चल रहे हैं ट्रैवलर्स वो भी खूब इंजॉय कर रहे हैं डांस, डीजे, म्यूजिक, all this is fun यह 45 मिनिट की जर्नी एक अच्छा एक्सपीरियंस है गोवा पैंजिम में जनरली क्रूज में अलग-लग लेवल्स होती है यह कह सकते हैं कि यह फेरी से एक लेवल ऊपर है इसके लिए इसका नाम भी बोट क्रूज है काफी स्ट्रॉंग रेफरेंसिस के साथ मैं आज कर डिनर करने आया हूं मम्स किचन में पैंजिम अपने लिए मैंने दो चीज मंगाई है आपको दोनों में दिखाता हूं इसका नाम है वाल शाक इस गोवन फूट का नाम है अमबाडे सांसफ अब इन दोनों को समझने के ल और यहां की भाशा में बोल सकते हैं कोंकनी में अमबाडे साथ में जो आप पाओ देख रहे हैं इसको यहां पर पोई बोलते हैं गेहूं के आटे से बनता है यह मेरको काफी लोगों की कमेंट आये थे कि पैंजीम में यहां पर आप लंच या डिनर ज़रूर करना तो आके मैंने चेक किया कि वेज नौन वेज दोनों में काफी वराइटी अवेलबिल थी गोवन फूट में लेकिन इस समय मेरा नौन वेज खाने का मन नहीं है इसके लिए दिखाई दिए रहा है उपर धनी से बड़े खुबसूरु धंग से गार्निशिंग करी है और मिरको ना यहां देखो आप मस्टर्ट सीट्स भी क्लियरली विजीबल है फर्स फील जो एक स्पून खाने के बाद आई है मुझे वो है कि मैं बहुत हेल्दी फूड खा रहा हूं तब यहां पर जिस खुबसूरती से कोकोनट का इस ड्राय भाजी में है मेरको बहुत मज़ा रहा है यह गोवा की लोकल बीन है वाल तो मुझे डाउट है कि गोवा क ग्रेवी के अंदर कोकोनट का टेस्ट टैमरेंड की खटास और यह जो आपने देखा अमबाडे इसकी खटास तीनों है और मैजिक कर रही है इस गोवन पाउ के साथ जिसको पोई बोलते है अभी तक मैंने यह नी खाया और मुझे बताया गया कि आब इसको खाओगे तो आ आने वाला है को गॉड़ को खटा लेकिन बहुत मज़ेदार अंदर एक गुठली होती है गुठली है तो जिसकी वैसे पूरा बाइट नहीं कर सकते हैं लेकिन धिले-धिले इसको हलका हलका बाइट करते रहो उसका जूस निकल रहा है एंड आइम इंजॉएंग दिस लाइ है मैं खाना खाते खाते ना पॉस लेता रहूं तो एक पॉस लो और कम से कम तीन-चार मिनिट तक इसको धिरे-धिले-धिले बाइट करता रहो दिन नेक्स्ट वन इतना टेस्टी आई है ग्रेट फूड अब इसको हम धिरे-धिरे फिनिश करते हैं और उसके बाद हम यहां से आज का डे जर्नी एंड करेंगे यहां पर इतना कुछ ट्रेडिशनल फूड में है तो मैंने अपने लिए डेजर्ट मंगा लिए है अब देखो यह तो आपको जो उपर दिख रहा है यह काजू है उसके नीचे चना दाल है मुझे बताएगा इसके अंदर जागरी है तो मैंने अपने लिए मंगवाया अगर किसी को नहीं पता हो तो सबसे पहले जो एसास होता है वो तो जैगरी है गरम और साथ ही साथ कोकोनट मिल्क यह दो चीज तो आप नोटिस कर लोगे पहला स्पून लेते और खाने का मज़ा गरम में ही है ठंडा वजाएगा तो मजा मैं कोशिश करूंगा आने वाले कुछ दिनों में मैं एक बार और पैंजिम जरूर विजिट करूँ और गोवन फूड को और डिटिल में एक्सप्लॉर करो इस एपिसोड में आपको सबसे अच्छा क्या लगा यह में कमेंट में जरूर बताईएगा हमेशा की तरह मैं इंत ताइम